सेकंड ईयर के Human Geography पढ़ने वाले बच्चे, अब आज आप लोगों को मैं ये Human Geography का लास्ट टॉपिक करा रही हूँ और ये है भारतीय जनजाति नागा का। और इसमें नागा जनजाति के मैंने चार पार्ट बनाए हैं। तो इसमें सबसे पहले अपन वही मैं हमेशा कहती हूँ कि क्षेत्र को ध्यान से पढ़ें। तो नागा जो हैं भारत के उत्तर पूर्वी राज्य नागालैंड, जिसमें कि नगा पर्वत श्रेणियाँ फैली हुई हैं और नागा जनजाति का मूल निवास स्थान वही माना जाता है। नाग शब्द की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों के विचार भिन्न भिन्न हैं। कुछ की मान्यता है कि यह शब्द संस्कृत के नाग शब्द से निकला है, जिसका अर्थ होता है पहाड़, और इस पर रहने वाले लोग पहाड़ी या नागा कहलाते हैं। कछारी भाषा में नागा से तात्पर्य एक युवा बहादुर लड़ाकू व्यक्ति से लिया जाता है। टॉलमी के अनुसार नागा का अर्थ है नंगे रहने वाले व्यक्तियों से है। डॉक्टर वेरियर इल्विन का कथन है कि नगा शब्द की उत्पत्ति जो है नौक या लौंग से हुई है, जो नाक में पहनते हैं। अतः उत्तर पूर्वी भारत में रहने वाले इन लोगों को नगा कहते हैं। नंगे रहने से इनका कोई संबंध नहीं है, क्योंकि ये जनजाति पूर्णतः नंगी नहीं रहती है। जनजाति है, कुछ कम कपड़े पहनती है, लेकिन नग्न रहने की आदत इनमें नहीं है। नागा लोगों की उत्पत्ति के बारे में भी थोड़ा बहुत विवाद पाया जाता है और ऐसी मान्यता है कि इन लोगों का जो संबंध है वो इंडो मंगोलाइड प्रजाति से है। निवास क्षेत्र यदि हम नागा जनजाति के देखते हैं तो नागालैंड में कोहिमा, मोकुकचुंग और तुएंगसांग जिलों में, मणिपुर राज्य में इन लोगों का निवास पाया जाता है। इस प्रदेश में नागा पहाड़ियाँ चार समांतर श्रेणियों में फैली हैं, जो सभी उत्तर पूर्वी दिशा में हैं, जैसे लैंगवेंगकोन, आसुकोंग, चांगीकोंग और चावीकोग। नगा क्षेत्र 26 डिग्री 12 मिनट से 26 डिग्री 45 मिनट उत्तरी अक्षांश और चौरानवे डिग्री 18 मिनट से चौरानवे डिग्री 50 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच लगभग छब्बीस हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। इस क्षेत्र में नागा जनजाति का सबसे अधिक केंद्रीकरण जो है वो नगा पर्वत पर हुआ है।
नागालैंड और मणिपुर में जो नागा पाए जाते हैं, उनको इन उपवर्गों में बांटा गया है। पहला है आपका नागालैंड। अब नागालैंड में जो अलग अलग पाए जाते हैं, उसमें जैसे फ़र्स्ट नंबर पर उत्तरी भाग में रंगपा और कान्याक। सेकंड नंबर पर पश्चिम में रेंगमा, सेम्स, अंगामी नागा। थर्ड नंबर पर मध्य भाग में लोहटा, चांग, सांगतम और यिमचुरांग, चुंगा, चुंगार। दक्षिणी भाग में कचा और कबुई नगा तथा पूर्वी भाग में तेंगखुल और केंगु नागा मुख्य है। बच्चों, ये शब्द थोड़े कठिन हैं, लेकिन इनको यदि आप देखेंगे उस एरिया से जोड़ के तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं लगेंगे और इन शब्दों को आप इंग्लिश में याद कर लें तो आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा, क्योंकि जब एग्ज़ाम में आपके पेपर में आते हैं तो ये दोनों शब्दों में आते हैं और इंग्लिश में आपको समझना ज़्यादा आसान रहेगा। इनके अतिरिक्त चाकेसंग, खीनमुंगन, फोम, जैलियाग और आओ नागा भी हैं। मणिपुर में आओ नागा, तेंखुल नागा, मिथी और मराम नागा पाए जाते हैं। इन सब में आओ और अंगामी नागा मुख्य है। तो यहाँ जो हम जिनके बारे में ज़्यादा बता रहे हैं वो हैं मणिपुर के आओ नागा। यहाँ अधिक अधिकांशतः मैंने उन्हीं के बारे में बताया है। वातावरण की दशाएँ संपूर्ण नागा क्षेत्र में पहाड़ी हैं। औसत ऊंचाई इस एरिया की 2000 मीटर है। नागा पहाड़ियाँ जो हैं वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर फैली हुई हैं। इसमें अनेक नदियाँ निकलकर ब्रह्मपुत्र में मिलती हैं। यहाँ की मुख्य नदियाँ देसाई, झालू, दीखू, मेलक और सुरोंग है। इन पर आने जाने के लिए आवा ना, नागा जो हैं वो झूलते हुए पुल भी बनाते हैं। इनके पर्वतों के ऊपरी ढालू शुष्क है, किंतु निचले भाग थोड़े दलदली हैं। वर्षा का औसत 300 से 400 सेंटीमीटर है। इसलिए अधिक वर्षा के कारण यहाँ पर जो वन है वो सघन पाए जाते हैं। इनमें साल, सागवान, बांस, बेत, जैकफ्रूट, आम, बलूत, चीड़ ऐसे बड़े वृक्ष पाए जाते हैं। इन वृक्षों में अनेक प्रकार के जंगली फल भी बहुत आराम से मिल जाते हैं। और वनों में जो जंगली हाथी, जंगली पशु भिन्न भिन्न रूप के जैसे भैंसे, सुअर, रींछ, तेंदुए इत्यादि यहाँ पर पाए जाते हैं।
इनमें अनेक प्रकार की चिड़िया, चूहे, गिलहरियाँ और छोटे जीव भी आसानी से मिल जाते हैं। नागा लोग जो होते हैं, उनका शारीरिक गठन और चमड़ी का रंग हल्के पीले रंग से गहरा भूरा होता है। चेहरा जो होता है वो ललाई लिए हुए रहता है। बाल काले और घुंघराले, सीधे तथा लहरदार, आँखें गहरी भूरी, मंगोली आकृति की। गाल और हड्डियाँ उभरी हुई, दाढ़ी और मूछों में थोड़े बाल कम, होठ साधारणतः पतले, ठुड्डी अंडाकार, सिर चौड़े से मध्यम आकार का, नाक चौड़ी से सकड़ी, नथुने चौड़े, शरीर का गठन सुंदर तथा कद मध्यम से लंबा होता है। प्रजातीय दृष्टि से इनका संबंध इंडो मंगोलियन लोगों से माना जाता है। इनकी जो बस्तियाँ और घर होते हैं, ये अपने पहाड़ों के ऊपरी ढालों पर बनाते हैं। यहाँ जो औसत जनसंख्या देखने को मिलती है वो 650 व्यक्ति और जो गाँव होते हैं उसमें अच्छा खासा एक बड़ा गाँव होता है जिसमें 200 से 250 मकान या झोपड़ियाँ यहाँ पर बनी होती हैं और उनकी स्थिति सुविधा अनुसार ढाल पर रखी जाती है। गाँव के चारों ओर हल्के वन, बाँस ऐसे इस तरह के झुंड लगा देते हैं ताकि मुख्य रास्ता जो गाँव से द्वार तक जाता है वो पत्थरों का बना देते हैं और दोनों ओर बबूल के वृक्षों की कतारें होती हैं तो आसानी से कोई वहाँ प्रवेश ना कर सके, इस तरह की व्यवस्था ये लोग रखते हैं। गाँव के प्रत्येक छोर पे दरवाजे होते हैं, लकड़ी के बनाए जाते हैं और अन्य साइड में खा, खाइयाँ बनाई होती हैं। जैसा कि मैंने कहा, सुरक्षा की दृष्टि से ये लोग इस तरह का एरिया रखते हैं कि जल्दी से कोई भी पशु, जैसे कि शत्रु और पशु, दोनों ही उन पर अचानक से कोई हमला ना कर सके। प्रत्येक गाँव में एक या अधिक अविवाहितों के शयनागार मोरंग होते हैं और यह गाँव के दरवाजे के निकट ही बनाए जाते हैं। और ये पंद्रह मीटर लंबा और छः मीटर चौड़ा एक एरिया बनाते हैं, जिसमें दीवारें पाँच पॉइंट पाँच मीटर मीटर ऊँची होती है। छत का ढाल ग्यारह मीटर तक रखते हैं। इसके दोनों सिरे भूमि पर दीवार से टिक जाते हैं और दो दरवाजे होते हैं, बाहर और मानव या पशुओं की आकृतियों से खुदे हुए लकड़ी के दरवाजे होते हैं। यहाँ अंदर सोने के लिए बेंच लगाई जाती हैं और मिट्टी के चूल्हे पर खाना पकाना यहाँ पर किया जाता है। अब ये मोरंग जो होते हैं, ये एक प्रकार के क्लब घर होते हैं, जिनमें गाँव के अविवाहित युवक रहते हैं और जो समय समय पर बाहरी आक्रमणों से गाँव लोगों, गाँव के लोगों को सूचना देते हैं ढोल बजाकर। सामाजिक जीवन में इन मोरंग्स का बड़ा महत्व होता है। ये मोरंग प्राय छः वर्ष में एक बार बनाए जाते हैं और वर्ष में इनकी एक बार मरम्मत भी की जाती है। मोरंग के बाहर एक बड़ा ढोल या नगाड़ा ये लोग रख देते हैं और सामान्यतः एक पॉइंट छः मीटर व्यास का बड़ा ढोल जो पाँच मीटर परिधि लिए हुए होता है और अंदर से खोखला होता है और ऊपर से भैंस की खाल से मड़ा होता है। तो इसमें जो मोरंग में जो युवक रहते हैं वो समय समय पर लकड़ियों से इसको बजाते हैं और यह नगाड़ा जो है वो वृक्षों के नीचे रखा जाता है ताकि वो ख़राब ना हो। गाँव में एक बड़े वृक्ष के नीचे कुछ गोल मटोल पत्थर टिकाकर रखे जाते हैं और ये पत्थर जो होते हैं ये शांति और समृद्धि का प्रतीक माने जाते हैं। यहाँ गाँव का संबंध घरों से गलियों द्वारा होता है। मुख्य सड़क के दोनों ओर घरों की कतारें बनाई जाती है, यानी यह रेखीय प्रतिरूप होता है और जिसके जो दरवाजे होते हैं वो सड़क की ओर ही खुलते हैं। दूसरी कतार जो होती है वो पहाड़ियों की तरफ़ बनाई जाती है। एक गाँव को दो या दो से अधिक मोहल्लों में बांटा जाता है, जिन्हें खेल भी कहते हैं ये लोग। इनमें घरों की आकृतियाँ और जो ढांचे हैं वो मकान मालिक की आर्थिक स्तर को प्रदर्शित करते हैं, यानी जिसके घर में जितना ज़्यादा सजावट और अच्छा बना हुआ घर है वह व्यक्ति उतना ही संपन्न होगा। गाँव में घर दो बातों को ध्यान रखकर बनाते हैं ये लोग। पहला ये देखते हैं कि गाँव के आसपास ऐसी भूमि हो जहाँ कृषि की जा सके और दूसरा जल की प्राप्ति स्थायी तौर पर हो, यानी स्थायी स्रोत, नदी का किनारा हो, कोई तालाब हो, आसानी से ग्राउंड वाटर मिलता हो, तो ये ऐसे जगह घर बनाते हैं जहाँ पानी हमेशा स्थायी रूप से इनको प्राप्त होता रहे। क्योंकि कृषि योग्य भूमि से आकर्षित होकर घर बना लेते हैं। जब शुष्क काल आता है तो नीचे की घाटियों में लाना पड़ता है और शुष्क ऋतु में लोग नदियों की घाटियों में ही रहते हैं। तो धनी नागा जो होते हैं वो अपने घर के बाहर भैंस के बड़े बड़े सींग या सींगों की तुरही लगाते हैं, जिससे उनकी संपन्नता दर्शित होती है। और मकान के द्वारों पर मानव खोपड़ी, बाल और खाल लटकाते हैं। अब मकान अधिक सुविधा संपन्न बनाए जाते हैं ताकि उसमें रहने वाले लोगों को कोई भी असुविधा ना हो। अब इनके वस्त्र भूषण कि किस तरह के कपड़े और कैसे आभूषण जेवर ये लोग पहनना पसंद करते हैं तो इनमें विभिन्न वर्गों के नागाओं में विभिन्न प्रकार के वस्त्र पहने जाते हैं और वस्त्रों का चुनाव जो है वो वहाँ जो मुखिया होता है उसके निर्देशानुसार किया जाता है। अंदर के जितने आंतरिक वन क्षेत्र हैं वहाँ नागा लोग कम कपड़े पहनते हैं। छः से सात वर्ष तक के लड़के तो बिना कपड़ों के ही रहते हैं, छोटी लड़कियाँ लंगोटी पहन लेती हैं। सामान्यतः नागा लोग जो हैं वो आर्द्र और उष्ण जलवायु के कारण कम वस्त्र पहनते हैं। आओ पुरुष लगभग एक point one point twenty five metre लंबा और पच्चीस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर थोड़ा सफ़ेद या नीले रंग का एक कपड़ा कमर पर लपेट लेते हैं। और ये इस तरह से बनाया जाता है कि इस पर रंग या सजावट और आगे की ओर दिखती रहे। इन वस्त्रों पर रंग बिरंगी डिज़ाइनें अथवा शेर, चीता, तीर कमान आदि चित्र बनाए जाते हैं। स्त्रियाँ सवा से डेढ़ मीटर लंबा तथा पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर चौड़ा एक घाघरा सा पहनती हैं। शरीर के ऊपर के भाग को एक अन्य वस्त्र द्वारा बगल तक ढका जाता है। पुरुष सिर पर रीछ की खाल या खोपड़ी की टोपी पहनते हैं, बकरियों के बाल के टोपे या रीछ के बाल की टोपियाँ और हार्नबिल के पंख लगाकर हाथी दांत और पीतल के भुजबंद आदि पहनते हैं। यह इस प्रकार बनाया जाता है कि इस पर रंग टखनों के ऊपर ये लोग रंगीन या सादा बांस या बेंत की खपच्चियाँ पहनते हैं। कानों में पीतल की बालियाँ पहनी जाती हैं। नृत्य के समय पुरुष चीते, रीछ, हिरण आदि की खालों के वस्त्र जो बनाते हैं उनका प्रयोग करते हैं और स्त्रियाँ जो होती हैं वो कानों में बड़ी बड़ी बालियाँ पहनती है। डोरियों से बांधकर उनको, चूँकि वो भारी होती हैं तो उनको डोरियों से बांधकर अपने सर पे लगाती हैं। हाथों में चूड़ियाँ, हाथी दांत और पीतल के गहने, कमर में बेंत की बनी चौड़ी करघनी, गले में गुरिया और कोड़ियों की मालाएँ पहनती हैं। ये बालों में हार्नबिल के पंख और पीतल के भारी पिन तथा ब्रेसलेट पहनती हैं।
बच्चों, ये नागा लोगों का जो मैं विवरण आप लोगों को दे रही हूँ, ये मैंने लगभग आपको पूरे नोट्स दिए हैं। इसको आप, इसके अतिरिक्त आपको कोई और नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप केवल इतना करें कि नागा लोगों का क्षेत्र जो है, ये मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि एटलस में से देख कर आप लोग मार्क कर लें और इसको अपने खाली मानचित्र में सारे स्थानों को भर के रख लें, ताकि आपको मुख्य परीक्षा में जब आप इस तरह का कोई क्वेश्चन बने, कोई प्रश्न आए तो आप उसका उत्तर दे सकें। अब बाकी की बात अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।